बड़ी बेसबरी से जिनका इंतिजार था हमारे बीच में फिल्म अभनेता आदर्ण अली खान साहब के उपस्तिती हो चुकी है एक बार मैं चाहता हूँ पूरे सदन की जोड़दार तालिया उनके सम्मान के लिए उनके स्वागत के लिए उठें और मैं अगले सायर को माईक पर आवाज दूश से पहले मैं चाहता हूँ बड़ी दूर की यात्राताय करके हमारे बीच में आदर्ण अली खान साहब के उपस्तिती हुई है अगर आपकी इजाजत हो आपकी अनुमत्ती हो तो क्यों नो दो मिनट उनके सब्दों का उनके आशिरवाद का अनंद ले लिया जाए तो मैं निवेदन करता हूँ बड़े भाई आदर्ण अली खान साहब से क्यों माइक पराए और अपने चंदर सब्दों से अपने आशिरवाद से अपने आशिरवचन से इसकारे करम को गवरोपरदान करें भाई अली खान साहब माइक पराए बहुत बश्च शुक्रिया सौमाँ लेख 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 अबस्टर सौचे की भाई दखिए आपके आने के लिए मुंबई से सुगब पांचवे से तैयार होके निकला हूँ लगनव होते हुए तुलसीपूर तक पहुंचा हूँ हमारे चेर्मन साहब के लिए जोरदार दालिया हूँ अर्शद भाई जो आजनगण में थे वहां से आ रहे हैं असलम भाई हमारे शावान जो बिहार बेगुस राय से आया बहुत जोदी इनको अभी आप पर्दे पर देखेंगे हमारे शावान को शावान को बहुत सारी फिल्मों में इनको भी मैं चान्स दिलवार हूँ अकमल हमारे बहुत पराने दोस्त हैं हमारा एक सब ग्रूप है शावान हम अकमल बड़े जमाने से बात होती थी कि बलरामपूर चलना है तुरसी पूर तो आज अल्ला का शुक्र है कि आप सब के सामने मौज़द हूँ फिल्मों में रूल खतरना करता हूँ लोके यकीन जानी इनसान अच्छा हूँ बहुत सारी फिल्मों में हिरों की धुलाई किया खुदागवा से शुरुआत हूँ उसमें हविब उल्ला का रूल था हमिताब बिच्चन जी का गलस सुग गया था मुझे पकड़ने के लिए सर्फरोष कुहराम मा तुझे सलाम तक्रीबन सौ से सौ सो फिल्मों में ऐसे विल्म काम किया लिहार से छोड़े से गाउं का हूँ भाग के गया था हीरो बनने वहां जाके पता चला इतना असान नहीं अभी अक्मल से मिलने आ रहे थे तो देखा कि एक बैचारी बुड़ी माज हुएं सो यहां पर रोट के पास नीचे गिरी हुए थी किसी के नजब नहीं पूड़ रही थे मैंने अर्श्रवाई से कहा कि गाड़ी रोख वाई है मैं उनके पास गया उनको देखा उनको उठाया उन्होंने मेरी बलाएं ली और बोली बटा जिस तरह से आज तुने मुझे उठाया है अल्ला तुझे भी जल्दी उठा लिए और चुके माशालला बड़े बड़े शुरागराम यहां पे हाजिर है आप सब को बड़ा मज़ा आएगा पूरी रात आपकी है और हम सब भी आपके सामने ही है और इंशालला फिर बीच में आएंगे अक्मल भाई के लिए दुआ किजिए बड़ी कोशिश इनकी और शवा करवाते हैं और बड़ा अच्छा रिजल्ट चुके हमें भी बड़ा लगाओ है मशाहरे से इसलिए मुंबई से यहां तक आने में जो सफर तैग किया उसके तकलीव का इसास बिल्कुल खत्म होगे आप सब से मिलने के बाद और इतनी शांदार माशालना पुब्लिक देखने में में सुस हो रहा है तो मैं अक्मल भई अब कुछ कहना है एक तो ऐसे बहुत देहा हाँ अबिब लाँ अबिब लाँ देखिये फिल्म खुदागवास से मेरी पहशान दोनी और इसकी सारी शूटिंग अफगानिस्तान दोनी ती और मैंने उसमें किरन कुमार जी के छोड़े भाई का रोल किया था मैं आपको बता दू कि जब मैं बंबई घूमने किया था तो एक इतफाग है कि अमीजी की शूटिंग करते हुए मैंने कस्मेवादे के सेट पे देखा था और मैं देखा मैंने का ये तो बड़ा आसान काम है फिल्मों में काम करना लेकिन संघर्ष आसान ये नहीं मानूं था तो खेर जब मैं अपनी पढ़ाई पूरी करके बंबई शहर में पहुंचा और इतफाक से एक सिरियल मिला था मुझब टेपू सुल्तान जिसमें बड़ा इंपोर्टन टोल था है धर सापका उसके बाद ये खुदा जब मैं करता हूं हमी जी को कि वह खान वह क्या मत को शिकस दिये तुमने मुझे बचा कर अरे पाशा भाई तो इनाम देंगे ये मैं भी तुम्हे खुश कर दूंगा तो हमी जी करते हैं होई खुश है एक मात बादी है बताओंगा कहा तालीब गानी तो हमी जी करते होई तो मैं एक मोट दूसरी मोट से हाथ मेलाना चाहती है तो मैं देकर मोट मोट तो अभी भी खुश तेरे सामने खकुशिक गए है तो बोलते है ौँने बाय ठीन करनी ओ केर आधाब आख ऑ़ नहीं तरे को मोरतकर आ खाशका लेखाल नहीं जी कर थुश्र ठीम क्यानकर या बहुत शुक्रिया यही वज़े कि अभी तक मुंबई में ठीका हुआ हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया थाएं कि सोमच अर्शद भाई के लिए जोड़ दालिया हुआ है अर्शद भाई तरह खड़े होगे आप अप सब को अपना प्यार दीजिये शावान बहुत दूर से यहां यहां मुशारे के लिए और कितने मतलब शावान तो कलकड़ा में ते कैसे कैसे करके शादी में भी आया और इसमें भी और हम्री शामी भी तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का इंशाला फिर मुलागातों थैंक यू सो मुश